अब मैं आता हूँ वन नेशन वन कार्ड वन नेशन वन राशन कार्ड ये भारत सरकार के द्वारा बहुत महत्पुन योजदा शुरू की गई कि बिहार, यूपी, उत्राखंड, मध्यपदेश, राजस्थान के लोग देश में गुमते हैं मजूरी में अब दक्षिन भारत क भी घुमते हैं, तो अगर वो गाओं पर राशन कार्ड में उसका नाम है, तो दिल्ली में नहीं मिलेगा, तो मुंबई में नहीं मिलेगा, तो प्रधानमंती जी को ये चिंता जब बताई गई, उन्हें ने इसका राथा निकालो, तब देश में, वो मेरे IT विभाग ने उ हर्श होता है, कि देश के 34 राज्यों और यूटी ने वन नेशन, वन राशन कार्ड को एड़ाप्ट कर लिया, 34 राज्यों है, और अभी तक इस पर 28 करोड ट्रांसाक्शन हुए हैं, किसके, पोर्टेबल, जो रहते कहीं और हैं, काम करते कहीं और हैं, तो उनको कोई दिक् कि अगर कोई विक्ति बिहार का या या यूपी का या राजस्थान का या मंद्वदेश का दिल्ली में है, तो आधा परिवार ने अपने गावं में राशन लिया, आधा यहां लिया, यह मतलब होता है, वन नेशन, वन राशन कार्ड का, भारत के सिर्फ तीन प्रदेशों अभी तक One Nation, One Ration Card को implement नहीं किया है, क्योंकि इसमें आप आधार से जोडते हैं, एक बात आपको मैं बता दूँ, आधार भी मैं देखता हूँ IT मंतिक रूप में, आधार का मतलब क्या होता है, आपकी physical identity को confirm करने के लिए आपकी digital identity, आपके digital व्यक्तित्व से आपके निजी व्यक्तित्व की पहचान, और कैसे आखों के आइरिस और उंगलियों के निशान, या अंगोठे के निशान, और इसकी कहानी ये है, कि आप प्लास्टिक सरज़री से अपना चेहरा बदल सकते हैं, अपना ना मदल सकते हैं, इसकिन अपने आख तिस राज्यों ने वन नेशन वन राशनकार्ट को फॉलो किया तीन प्रदेश नहीं किये हैं एक आसाम क्योंकि वहां आधार लेट से शुरू हुआ था जो उनके स्थानी समस्याई थी नागरिता को लेकर के जा दिया और बाकी दो प्रदेश एक का नाम है बंगाल और दूस किया है इसका जवाब देवो क्या परशानी है आपको क्या दिक्कत है आपको बीजेपी के और से यह सवाल हम बहुत प्रमगता से उठा रहे हैं कि अगर देश के 34 राज्य वन नेशन वन राशनकार्ट को फॉलो करने को तयार है तो ममता जी की बात तो जो है वो होगी इनक कि उठार से उयार है